हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर कहना चाहूँगा, आज के दिन भी बहुत सारे वीडियोस आ चुके हैं, सारे वीडियो की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, जरूर इनको स्टडी करना। फर्स्ट टाइम विजिट किया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना and free stock market classes इसको भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे डायरेक्टली कंपनीज के नंबर की ओर। यस दोस्तों, हम लोग एक ऐसी कंपनी के नंबर्स यहाँ पे देख रहे हैं जिसका जो प्रोडक्ट वो जो यहाँ पे कंपनी बनाती है उसका जो फ्यूचर में जो डिमांड है वो बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे रहने वाला है। यस दोस्तों, अभी भी देखा जाए तो बहुत ज़्यादा डिमांड है, बट अगर हम लोग बात करें शॉर्टेजेस हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। सबसे पहले हम लोग नंबर्स को कवर करेंगे, रुपीज़ इन लैक्स है। अगर हम लोग बात करें ये इस वक्त के नंबर है, ये पिछले, अ, क्वार्टर के नंबर है एंड ये भी एक साल पहले के नंबर है क्वार्टर फोर के। सो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन की बात करें या फिर टोटल इनकम की बात करें तो आप देख सकते हैं 21,300 में अप्रॉक्सीमेटली पकड़ लूँगा तो फिर आपको इजी समझ में आ जाएगा। उसके पहले था लगभग 20,300, राइट। आप यहाँ पे देख सकते हैं 21,300 इस वक्त के, पिछले क्वार्टर में 20,300। सो एक क्वार्टर की जंप में हम लोगों को यहाँ पे लगभग 1,000 रुपीज़ इन लैक्स, ऑब्वियसली करोड़ों का जंप हम लोग को देखने को मिल रहा है इनकम में। एंड यही चीज़ हम लोग को लगभग एक साल पहले 19,800 के रेंज में देखने को मिलती थी, 19,800। अभी कितना हो चुका है इनकम, 21,300। सो बहुत ही कमाल की जंप हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि कंपनी के इनकम अगर सॉलिड रहेंगे तो फाइनल प्रॉफिट का फिगर भी अच्छा आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। सो, देख लेते हैं कि कंपनी के एक्सपेंसेस कैसे रहे। तो कंपनी के खर्चे सत्रह हज़ार, साढ़े सत्रह हज़ार है, जो लास्ट टाइम भी लगभग साढ़े सत्रह हज़ार थे एंड उसके पहले साढ़े अठारह हज़ार थे। तो चलिए अच्छी बात है, एक साल में कंपनी के एक्सपेंसेस हम लोग को इनफैक्ट कंट्रोल नजर आ रहे हैं। वैसे भी देखा जाए तो कंपनी का इनकम भी बढ़ा है एंड यहाँ पे खर्चे भी कम, मतलब ये डबल पॉजिटिविटी हम लोग को देखने को मिल रही है। एंड यही पॉजिटिविटी कंपनी के नंबर्स में भी झलकती हुई देखने को मिलेगी, जो कि कंपनी का प्योर प्रॉफिट बिना किसी एडजस्टमेंट का वो है लगभग 3,700, जो कि पिछले इसमें था 2,830 क्वार्टर की अगर मैं बात करूं, एंड एक साल पहले था ओनली 1,350। राउंडेड फिगर पकड़ रहा हूं, मतलब आपको इजीली कंपेयर करने के लिए आसानी हो जाएगी। सो आप देख सकते हैं ये इस वक्त के नंबर 3,700, एक साल पहले थे ओनली 1300, 1350। इसको अगर आप लोग डबल भी करोगे तो उससे भी ज़्यादा ये नंबर्स देखने को मिल रहे हैं। एंड पिछले क्वार्टर को भी कंपेयर करोगे तो वो भी सॉलिड है, मतलब आप खुद देख सकते हैं कंपनी ग्रो कर रही है, राइट। ये मैं चीज़ें क्यों आपको बता रहा हूँ, सिर्फ आप नंबर जैसे डायरेक्टली ऐसा नहीं देख सकते कि सिर्फ हाँ प्रॉफिट हो गया चलो ठीक है, ऐसी बात नहीं है। आपने ये चीज़ों को, आ, मतलब इसका इंटरप्रिटेशन क्या होता है कि जो हम लोग कहते हैं ना कि बाज़ार में बबल है करके एंड वो कभी भी फट सकता है, तो ऐसे कंपनी को कोई डर नहीं रहेगा। इन्होंने प्रूव किया इनका बिजनेस अच्छा चल रहा है, डिमांड है। अभी हज़ार के बदले यहाँ पे 3000 कमा रही है कंपनी, मतलब है ना डिमांड है, तो इसीलिए कंपनी का शेयर भी टॉप लेवल पे है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए। उसके बाद आपको पता है कि ये प्योर प्रॉफिट देखने के बाद अभी टैक्स एडजस्टमेंट शुरू हो जाएंगे and profit for the period और we can say N P A T वो कितना है 27, राइट। उसके पहले था ये लगभग 2100 एंड एक साल पहले था ओनली 960। तो आप देख सकते हैं 960 का प्रॉफिट हो चुका है, लगभग 2700 को भी क्रॉस कर चुका है। मतलब अगर हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय 3 भी करें, नाइन थ्री आप लोगों को पता है 27, सो मतलब 3 फोल्ड में हम लोगों को प्रॉफिट जंप करते हुए देखने को मिल रहा है year on year basis. And पिछले क्वार्टर में भी 2100 था, इस वक्त 2700, कमाल के जंप नज़र यहाँ पे आ रही है। एंड यही चीज़ अगर आप लोग यहाँ पे चेक करोगे अर्निंग पर शेयर के हिसाब से, तो वो भी आप लोग देख सकते हैं सिमिलर पैटर्न में देखने को मिलेगा, क्योंकि उसका फॉर्मूला में भी एन पी ए टी रहता है। तो आप देख सकते हैं लगभग 11 है। पिछले टाइम आप देख सकते हैं 8.42 था, तो जंप देख लेना। एंड सबसे खास बात यहाँ पे लगभग 3.83 का 11 लगभग हो चुका है, मतलब इसको भी मल्टीप्लाई बाय 3 करोगे तो अप्रॉक्सीमेटली उतना ही देखने को मिलेगा। मतलब कंपनी का प्रॉफिट 3 गुना बढ़ चुका है एक साल के अंदर अंदर। सो बहुत ही शानदार तरीके से जंप यहाँ पे नजर आ रही है। उसी के साथ साथ अगर देखा जाए तो कंपनी डेट फ्री कंपनी भी है, जो कि आप लोग यहाँ पे कंपनी के बैलेंस शीट के और यहाँ पे आके देख सकते हैं। देखिए लॉन्ग टर्म बोरोइंग एक रुपये का भी कर्जा नहीं है। क्या शॉर्ट टर्म बोरोइंग है तो आप खुद देख सकते हैं current liabilities right within 1 year कोई भी ऐसी चीज़ यहाँ पे नहीं है। कंपनी के रिजर्व्स देखना बाकी रह गए थे, चलो कोई बात नहीं। कंपनी के रिजर्व्स देख लेना 350 करोड़ के आसपास है, जो कि पहले 250 थे, 300 थे, अभी 350 करोड़ यहाँ पे हो चुके हैं। अच्छा प्रॉफिट होगा तो रिजर्व्स भी साइमल्टेनियसली अच्छे खासे ग्रो होते हुए देखने को मिल जाते हैं। थोड़ा और नीचे आते कैश की स्थिति देख लेते हैं, 125 crore, then 175 crore and now 250 crore. So आप देख सकते हैं कैश भी कंपनी का बहुत अच्छा है। 5 स्टार बैलेंस शीट आप चाहो तो बोल सकते हो। रिजर्व्स अच्छे हैं, ग्रोथ मोड में है, कैश अच्छा है, ग्रोथ मोड में है। और कर्जे की बात करें ना शॉर्ट टर्म है ना लॉन्ग टर्म है, तो 5 स्टार बैलेंस शीट हम लोग इसको कह सकते हैं। अभी आ जाते हैं थोड़ा सा रिस्क पैटर्न की ओर। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं थोड़ा सा रिस्की पैटर्न की ओर। मतलब आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का मार्केट कैप, ये कंपनी एक मिड कैप क्वालिटी की कंपनी है, राइट। सो ये चीज़ मतलब क्या रिस्की है, मतलब खराब नहीं, अगेन वॉलेटिलिटी रहेगी, आप चाहोगे वैसे वो चलेगी नहीं, फटाफट फटाफट कभी भी चलना चाहिए। जब कंपनी में यहाँ पे तेज़ी आएगी तो ज़बरदस्त यहाँ पे आ सकते हैं, गिरावट भी वैसे हो सकती है। सो कंपनी वैसे भी अगर हम लोग देखा जाए तो ख़राब नहीं है। कंपनी के लेटेस्ट नंबर भी यहाँ पे अपडेट हो चुके हैं, जो कि आप लोग अभी देख सकते हो। अभी हम लोगों ने पूरा देख लिया, अच्छा खासा ग्रोथ भी नज़र यहाँ पे आ रहा है। एंड ये कंपनी कौन सी है तो फार्मा सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है। देन कंपनी के रिटर्न्स के प्रोफाइल की अगर हम लोग बात करें तो एक हफ्ते में 2% सिर्फ, एक महीने में 8.5% डाउन है। फर्स्ट जनवरी से सोलह साढ़े सोलह परसेंट डाउन है। एक साल वालों को कोई चिंता की बात नहीं, 23% के प्रॉफिट में वो बैठे हुए। सो प्रॉब्लम किनको रहेगी, जिन्होंने या ये इस कैटेगरी में जो लोग यहाँ पे आते हैं उनको दिक्कत रहेगी। जो लोग पुराने शेयर होल्डर हैं वो एंजॉय कर रहे हैं, 3 साल वाले 200%, 5 साल वाले भी 250% एंड 10 साल वाले भी लगभग 200%। सो इतना कह सकता हूँ कि जिन्होंने अभी अभी निवेश किया है, टेम्पररी मतलब बोलते हैं ना एक साल भी नहीं हुआ है, राइट, उनको ही यहाँ पे इस कंपनी में दर्द मिलता होगा। बाकी लोग तो अभी भी देख सकते हो एक साल में भी 23% के रिटर्न पे यहाँ पे बैठे हुए हैं। 3 साल वाले 5 साल वाले बोलने की जरूरत नहीं, आराम से मतलब 2 गुना भी उनका पैसा यहाँ पे हो चुका है, उससे भी ज़्यादा।
सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं कंपनी के चार्ट पैटर्न के और जहाँ पे आप देख सकते हैं 3800 पे फिलहाल ये स्टॉक देखने को मिल रहा है। एंड जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो शॉर्ट टर्म पीरियड है, एक दिन, पाँच दिन, एक महीना, छः महीना, या फिर हम लोग कह सकते हैं, अ, फर्स्ट जनवरी से ये जो कैलकुलेशन है उन्हीं लोगों को दिक्कत रहती होगी, ये देख लेना, उनके लिए ये रेड चार्ट पैटर्न देखने को मिल रहा है। बट जैसे हम लोग थोड़ा लंबा खेलना शुरू कर देते, एक साल की बात करें तो आप देख सकते हैं पच्चीस परसेंट फायदे में है, पाँच साल में अभी जो मैंने डेटा दिखाया। सो बताने का मकसद क्या है कि मिड कैप क्वालिटी के स्टॉक ऐसे रहते हैं, अगर आप लोगों ने अभी अभी एंटर किया है एंड अगर अभी अभी आपको रिटर्न्स चाहिए फास्ट में तो वैसे तो आपको मिलेंगे नहीं। क्या ये कंपनी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है? ऑब्वियसली इतना तो सब कुछ दिखा दिया, मतलब कंपनी की बैलेंस शीट अच्छी है, सब कुछ यहाँ पे अच्छा ही है, प्रमोटर होल्डिंग भी दिखा दूंगा थोड़ी देर बाद, सब कुछ अच्छा है यहाँ पे। सो कंपनी मेन करती क्या है, तो जैसे मैंने बताया फार्मा एंड जिस चीज़ का डिमांड है आप सभी लोगों को पता है फिलहाल कोविड के चलते वैक्सीनेशन का डिमांड बहुत ज़्यादा है। सो दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करें एस्ट्राजेन की, या दोस्तों एस्ट्राजेन की यहाँ पे बात करें, एस्ट्राजेन फार्मा, आप लोगों को यहाँ पे पता है एस्ट्राजेनेका फार्मा की यहाँ पे बात हो रही है, जो कि अगर मैं यहाँ पे बात करूँ आपको पता है वैक्सीनेशन का शॉर्टेजेस हम लोग को देखने को मिल रहा है, बहुत ज़्यादा डिमांड है इस कंपनी के प्रोडक्ट मतलब वैक्सीन से रिलेटेड। एंड आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि मतलब जो इंडिया का पॉपुलेशन है पूरा वैक्सीनेशन करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है, मतलब आने वाले नेक्स्ट क्वार्टर भी इन कंपनी के लिए अच्छा खासा इनकम यहाँ पे रेगुलरली यहाँ पे चलते रहने वाला है, क्योंकि डिमांड है। एंड सिर्फ इंडियन मार्केट नहीं, आउटसाइड द इंडिया भी इनके अच्छे खासे प्रोडक्ट की हम लोग को डिमांड देखने को यहाँ पे मिलती रहती है। सो ज़रूर कहना चाहूँगा एस्ट्राजेन फार्मा के ऊपर आप लोग यहाँ पे फोकस रख सकते हो। शेयर होल्डिंग पैटर्न की ओर हम लोग आ जाते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा नेट यहाँ पे स्लो है, टाइम ले सकता है, जो कि अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं 75%, यस दोस्तों प्योर 75% प्रमोटर के पास है, मतलब मैक्सिमम इन्हीं लोगों के पास है, बचा हुआ 25% फॉरेन इन्वेस्टर, डीआईएस, पब्लिक के पास देखने को मिलता है। एंड उसमें से अगर हम लोग देखा जाए तो अगेन यहाँ पे टेक्निकल इशू है, शायद से कोई भी शेयर यहाँ पे गिरवी नहीं होगा, राइट। कर्जा भी वैसे जीरो ही देखने को यहाँ पे मिला है। सो एस्ट्राजेन की यहाँ पे हम लोग बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो एस्ट्राजेन, यहाँ पे कंपनी का नाम भी आप लोगों को यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। बहुत सारे लोग सिर्फ कंपनी के नाम में ही इंटरेस्टेड होते हैं, उससे कोई होना जाना है नहीं। अगेन कहना चाहूँगा अगर आपके पास ये कंपनी है एस्ट्राजेन फार्मा, सो ज़रूर इसको यहाँ पे होल्ड करना। कंपनी के नंबर्स वाकई में हम लोग को यहाँ पे अच्छे खासे यहाँ पे देखने को मिले एंड अच्छे खासे नंबर मतलब इतना ही कहना चाहूँगा, ये नंबर मैं लॉन्ग टर्म के हिसाब से यहाँ पे बात कर रहा हूँ। हाँ कंपनी थोड़ी रिस्की है, मिड कैप है, मतलब रिस्क तो इन्वॉल्व रहेगी, चाहे वो कैसे भी परफॉर्मेंस दे, तो ये भी चीज़ आप लोगों ने ज़रूर सोचना चाहिए। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वैक्सीन है ना डिमांड रहेगा जंप कर देते, ऐसी बात नहीं है। आपको ये भी देखना पड़ेगा कि टाइम देना आना चाहिए। अगर आप टाइम नहीं दो पाओगे तो फिर कंपनी अच्छे रिटर्न्स कंसिस्टेंटली आपको नहीं दे पाएगी। सो अगर आप टाइम दे सकोगे, अभी ये किन लोगों के लिए कह रहा हूँ जिन्होंने अभी अभी निवेश किया है जनवरी के अंदर, तो उनको ये नुकसान देखने को मिलेगा, अरे कंपनी हायर लेवल पे थे अभी नीचे। जो लोग एक साल से यहाँ पे निवेश कर रहे हैं वो आज भी यहाँ पे पच्चीस परसेंट के प्रॉफिट में है। सो अगर आपने टाइम दिया तो डेफिनेटली आपको अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पे हो सकता है एंड कंपनी के प्रोडक्ट की डिमांड भी है। सो वापस जाते जाते बताना चाहूँगा, यहाँ पे जो मैं बात कर रहा था एस्ट्राजेन फार्मा की कर रहा था, जो कि आपको पता होनी चाहिए। सो आया आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो जरूर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना, क्योंकि कंपनी के नंबर्स भी अच्छे हैं। तो कल के दिन भी देख लेते हैं कि बाजार का रिएक्शन इनके नंबर के प्रति कैसा रहता है, क्योंकि साढ़े तीन बजने के बाद कंपनी के नंबर आ चुके हैं। सो आया आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।